जय बागेश्वर धाम, जय नीलकंठ महादेवाय नमः। कन्या राशि के मेरे प्यारे दर्शकों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो मित्रों, दुश्मन आपके घर में क्लेश करेंगे। 24 घंटे में एक बड़ी अनहोनी होने वाली है। आज इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि सोचा नहीं था यह दिन भी देखना पड़ेगा। मित्रों, महाराशिफल है, ध्यान से सुनना। सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तीन बार ओम विष्णु देवाय नमः अवश्य लिखें। तो चलिए मित्रों, आने वाले समय की बात करते हैं। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे, हकीकत में तू जरा कोशिश तो कर, और आंधियां सदा चलती नहीं, मुश्किलें सदा रहती नहीं, मंजिल तुझे भी मिलेगी, तो बस जरा कोशिश तो कर। मित्रों, जीवन में हमेशा एक चीज का ध्यान रखिएगा कि कोशिश और मेहनत करने वालों का साथ रब देते हैं, वो कभी जीवन में सफल नहीं होते हैं। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो आइए अब बात करते हैं 24 घंटों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की। मित्रों, इस समय के अंतराल में आपको ध्यान रखना है कि बेकार के वाद विवादों से दूर रहें। आज आपको आराम करने और करीबी दोस्तों व परिवार के साथ खुशी के पल बिताने की जरूरत है। बिना किसी अनुभव शख्स की सलाह के ऐसा कोई भी काम न करें जिससे आपको आर्थिक हानि हो और मित्रों पैसा डूब जाए। जी हां मित्रों, यदि आप कहीं पर पैसा निवेश करना चाहते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि अच्छी तरह से सोच लेना ही उसका भरपूर लाभ लें और अपने परिवार के साथ कुछ प्यार भरे पल आप गुजारेंगे, क्योंकि आपको मित्रों भरपूर मात्रा में खाली समय मिलने वाला है। अब खाली समय का सदुपयोग आपको करना सीखना है। साथ ही मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि बेशक सच बोलकर किसी का दिल तोड़ डिडाश देना और झूठ बोलकर किसी का भरोसा मत तोड़ना। मित्रों, क्योंकि झूठ का जहर इतना खतरनाक होता है कि यह सामने वाले के विश्वास को मार देता है। इसलिए मित्रों, जीवन में चाहे कैसी भी परिस्थिति आए, चाहे कैसी भी घड़ी डीढ़ी आए, लेकिन हमेशा सच का साथ देना और सिर्फ सच ही बोलना। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। तो आइए बात करते हैं 24 घंटों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की। जीवन में जो दबी हुई समस्याएं थीं, वह समस्याएं फिर से उभर कर आपको मानसिक तनाव दे सकती है। थोड़ा सा सावधान रहें। मित्रों, आपके पास पर्याप्त पैसा होगा, पर्याप्त मात्रा में होगा और इसके साथ ही मन में शांति भी होगी। अब मित्रों, जो पुरानी समस्याएं हैं उनका निवारण आपको इस वक्त में करना है, लेकिन कठोर मन बनाकर नकारात्मक स्वयं को बिल्कुल भी नहीं होने देना है।
हमारे गुरुजी कहते हैं कि उम्र में चाहे कोई बड्ढा हो या छोटा हो, लेकिन वास्तव में बड्ढा तो वही है जिसके दिल में सभी के लिए प्रेम, स्नेह और सम्मान की भावना हो। इसलिए मित्रों, अपने जीवन में एक पॉजिटिव छवि के लिए आप में इन सब गुणों का होना बहुत आवश्यक है। मित्रों, आप हमेशा सभी के लिए प्रेम रखें, सबके साथ स्नेह से रहें और सबका मान सम्मान करें, तभी आपकी छवि में एक अलग ही निखार आएगा, जिससे आपका जीवन सुखमय व्यतीत होगा। तो मित्रों, गुरु जी का यह ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल कीजिएगा। गुरु जी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा। ध्यान रखिएगा कि आप अपने किसी नए प्रोजेक्ट पर कार्य करने की सोच सकते हैं, लेकिन आपको अपने कुछ शत्रुओं से सावधान रहना होगा, क्योंकि वह आपके उन कामों में रोधा अटकाने की पूरी कोशिश कर सकते हैं और जिस वजह से आप असफल हो सकते हैं। तो मित्रों, शत्रुओं से सावधान रहें, उन पर पैनी नजर रखें। अब यहां पर शत्रुओं की बात हो रही है तो वह बड्ढे शत्रु वाले नहीं मित्र, कुछ ऐसे शत्रु जो आपके काम में बहुत सी अटकाने लाते हैं। तो मित्रों, ध्यान रखिएगा कि आपने साझेदारी में किसी व्यापार को किया हुआ है तो उससे आपको मन मुताबिक लाभ मिलेगा। जैसा लाभ आपने अपने मन में सोचा है वैसी ही परिस्थितियों वाला लाभ आपके लिए आएगा। आप अपनी माताजी के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा चिंतित रहेंगे, क्योंकि उनको कोई पेट से संबंधित समस्या हो सकती है। और यदि आपने अपने ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से धन उधार लेने की सोच रहे हैं तो उसमें आपको रुकना बेहतर होगा, क्योंकि आपको उस धन को उतार पाना मुश्किल होगा। तो मित्रों, आपको सलाह यही दी जाती है कि धन बिल्कुल भी उधार ना लें। अपने दोस्तों के साथ समय बिताने का आपको मौका मिलेगा और दोस्तों के साथ कहीं घूमने भी आप जा सकते हैं, जिससे आपके ऊपर से काफी हद तक तनाव की कमी होगी। जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर कुछ तनाव हो सकता है, तो मित्रों ध्यान रखिएगा कि ज्यादा तनाव को अपने ऊपर हावी ना होने दें। और मित्रों, आपको सलाह तो यह भी दी जाती है कि आप थोड़ी सी सावधानियां बरतें, क्योंकि सावधानियां जो हैं अगर आपने नहीं बरती तो आपकी जो परिस्थितियां हैं, जो जिंदगी में थोड़े बहुत भी समाधान थे, वह बिगड़ सकते हैं। तो आपकी सेहत के लिहाज से यह जो समय है कुछ गर्म भी रह सकता है, क्योंकि आप संतान की कुछ समस्याओं को लेकर चिंतित रहेंगे, जिसके कारण आपको मानसिक तनाव होगा और आपको थकान, बुखार आदि जैसी समस्याएं हो सकती हैं। लेकिन उसमें आपको लापरवाही नहीं करनी है, क्योंकि लापरवाही जो है वह आपको डुबो सकती है।
जी हां मित्रों, और ध्यान रखिएगा कि आप थोड़ा सा चिंतित भी रहेंगे। आप अपने कुछ खर्चे बढ़ने के कारण परेशान तो रहेंगे, लेकिन व्यापार में मन मुताबिक लाभ मिलने से आप उन्हें पूरा करने में सफल रहेंगे। रात को जीवन साथी से बातचीत करते समय वाणी की मधुरता को बनाए रखना है, नहीं तो वाद विवाद लंबा खींच सकता है और कोई पुरानी चीज आपके अचानक से सामने आ सकती है, जिससे पुरानी यादें ताजा होगी और संतान को लेकर कोई महत्वपूर्ण निर्णय भी आप ले सकते हैं और यह निर्णय ही संतान के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद साबित होगा। तो वहीं मित्रों, कुछ सावधानियों की बात करें तो ये जो समय है, इस समय आपके चारों ओर का वातावरण तो खुशमय रहेगा, लेकिन आपकी खुशियों को नजर लगाने के लिए बहुत से लोग तैयार बैठे हैं। तो मित्रों ध्यान रखिएगा कि जब वातावरण खुशमय रहेगा तो इसके कारण आपके अंदर सकारात्मक ऊर्जा रहेगी और आप बहुत ही ज्यादा प्रसन्न रहेंगे। मित्रों, संतान पक्ष की ओर से भी आपको कोई हर्षदायक शुभ समाचार सुनने को मिल सकता है, जो या तो उनके करियर या फ्यूचर से संबंधित होगा या फिर उनके व्यापार से। मित्रों, यह जो समय है यह आपके लिए और दिनों की तुलना में बेहतर रहने वाला है, क्योंकि आपको कोई अतिरिक्त जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है, तो इसके लिए आपको अपने साथियों की आवश्यकता होगी, जिसके बाद आप उसे पूरा करने में सफल रहेंगे। तो मित्रों, जब आपको जिम्मेदारियां सौंपी जाएंगी तो आप इन जिम्मेदारियों के बीच में दबाव बिल्कुल भी महसूस न करें। अर्थात आप इन जिम्मेदारियों को पूरा करना जानते हैं तो आप इन जिम्मेदारियों को पूरा निभाएंगे। साथ ही आपका कोई प्रेरक संबंधित मामला भी सुलझ सकता है, जिसमें आपको सफलता मिल सकती है और जिसके कारण आपकी संपत्ति में भी इजाफा होगा। वहीं मित्र विद्यार्थियों की किसी मन मुताबिक इच्छा की पूर्ति होगी, जिससे वह अच्छा महसूस करेंगे। और मित्रों, आपको अपनी संतान से किसी किए हुए वादे को पूरा करना होगा, नहीं तो वह आपसे नाराज हो सकते हैं और संतान की नाराजगी आपसे देखी नहीं जाएगी। इसीलिए मित्र, आप जितना हो सके अपनी संतान के प्रति अपना लगाव रखें, क्योंकि मित्रों आखिर वह आपकी ही संतान है और आपको उन पर ध्यान भी देना होगा। वहीं देखा जाए तो ससुराल पक्ष से आपको धन लाभ भी मिलता दिख रहा है। मित्र, ससुराल पक्ष का कोई अच्छा व्यक्ति आपके और करीब आने की कोशिश करेगा और आप अपने माता-पिता को लेकर किसी तीर्थ स्थान की यात्रा पर जा सकते हैं, जहां जाकर उनका मन भी प्रसन्न होगा और आप उनको देखकर भी प्रसन्न होंगे। तो वहीं विद्यार्थियों को भी शिक्षा में अनुकूल परिणाम मिलने के कारण वह प्रसन्न रहेंगी। आपको किसी वृद्ध की सेवा करने का मौका मिल सकता है, जिसमें आपको पीछे नहीं हटना है। लेकिन व्यवसाय में आपको अपने किसी साथी से बातचीत करते समय अपने व्यवहार में मधुरता को बनाए रखना होगा, नहीं तो बाद में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है।
मित्र, आपको ऐसे में सलाह यही दी जाती है कि मधुर एवं सौम्य वाणी का प्रयोग करें, चाहे किसी भी कार्य क्षेत्र हो, चाहे कैसी भी बात हो। यदि आप अपनी वाणी का सौम्यता एवं मधुरता से प्रयोग करेंगे तो आपकी एक अलग ही सकारात्मक छवि निखरेगी और आपकी इस छवि की लोग अच्छी तारीफ करेंगे। वहीं मित्रों, ध्यान रखिएगा कि आपको कुछ नरम कुछ गर्म स्वास्थ्य के प्रति महसूस हो सकता है, तो आपको सावधान रहना होगा। यदि आपको कोई कष्ट हो तो उसमें डॉक्टरी सलाह मशविरा करना होगा और नहीं तो बाद में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। मित्रों, स्वास्थ्य के प्रति आपको बिल्कुल भी लापरवाही नहीं बरतनी है, क्योंकि यदि आप स्वास्थ्य के प्रति किसी भी प्रकार की लापरवाही बरतेंगे तो यह आगे चलकर आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकती है। वहीं व्यवसाय कर रहे लोगों को विदेश यात्रा पर जाने का मौका मिल सकता है और जीवन साथी के कार्य क्षेत्र में उनकी तरक्की अथवा वेतन में वृद्धि हो सकती है, जिसे देखकर आपका मन प्रसन्न होगा और विवाह योग्य जातकों को कोई बेहतर अवसर आ सकता है, जिन्हें परिवार के सदस्यों द्वारा भी तुरंत मंजूरी दी जा सकती है। तो मित्रों, जैसे ही आपको मंजूरी मिले वैसे ही आप अपने कार्यों पर और अपने गुणों पर और लक्ष्यों पर ध्यान दें। मित्रों, आप अपनी संतान की कुछ समस्याओं को लेकर परेशान रहेंगे, तो इस पर आपको ध्यान देना होगा कि आखिर संतान की ऐसी कौन सी समस्या है जो आपको परेशान कर रही है और संतान का साथ देने की सलाह आपको दी जाती है। मित्रों, आपको वैवाहिक जीवन जो है सुखमय बनाकर रखना होगा, क्योंकि आपका जीवन साथी के साथ प्रेम और गहरा होगा तो इससे आपके बीच में जो भी दूरियां थीं वह मिटेगी और नजदीकियां अचानक ही बढ़ने लगेगी। मित्रों, आप उनके लिए कोई उपहार भी लेकर आ सकते हैं, लेकिन आपको अपने माता पिता से सलाह मशविरा करके ही किसी कार्य को करना बेहतर रहेगा। तो मित्रों, आप ध्यान रखिएगा कि बात करें अगर छोटे व्यापारियों की, तो बहुत से छोटे व्यापारी हैं, तो उनको व्यापार में मन मुताबिक लाभ मिलने के कारण वह प्रसन्न रहेंगे। लेकिन मित्रों, ज्यादा प्रसन्न होने की आपको आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपको जो लाभ मिला है वह आपकी मेहनत के कारण मिला है। इसीलिए मेहनत तो आपको करनी है और उनकी प्रसन्नता का भी यह मेहनत देखकर ठिकाना नहीं रहेगा। अब मित्रों, आपके सामने कुछ ऐसे खर्चे भी आएंगे जिनको आपको मजबूरी में करना पड़ेगा, लेकिन फिर भी आप अपने भविष्य के लिए कुछ धन संचय करने में भी सफल रहेंगे। और मित्रों, आपको अपने किसी मित्र से मिलकर प्रसन्नता होगी। तो वहीं मित्रों, ध्यान रखिएगा कि नौकरी से जुड़े जातकों को कार्य क्षेत्र में होने वाली राजनीति से बचना होगा, क्योंकि लोग उनके खिलाफ कोई यंत्र रच सकते हैं जिसका उन्हें पता भी नहीं होगा और वह उनके अधिकारियों से डांट भी खिलवा सकते हैं। तो ऐसे में मित्रों, जो लोग आपके खिलाफ षड्यंत्र रच रहे हैं, तो ऐसे में आपको चारों तरफ पैनी नजर बनाकर रखनी है, फिर वह चाहे लोग अपने हों या चाहे पराए, आपको ध्यान रखना है।
मित्रों, अब मित्रों आपको उन्हें अपने कार्य के प्रति सतर्क रहना होगा। वह अपनी आंख व कान दोनों खुले रखकर ही कार्य करें। मित्रों, यदि कोई गलती हुई तो उन्हें आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है और आपको अपनी सेहत के प्रति भी सावधान रहना होगा, क्योंकि आपको कोई पुराना कष्ट जो पहले काफी हद तक ठीक हो चुका था वह फिर से उभर सकता है। जो लोग अपने व्यापार के लिए किसी व्यक्ति से सलाह लेने की सोच रहे हैं तो ले ले व्यवसाय से जुड़े लोगों को बाजार में मंदी का सामना करना पड़ सकता है। इस दौरान किसी भी जोखिम भरी योजना में धन लगाने से बचें। सप्ताह के उत्तरार्ध में घर की किसी बुजुर्ग महिला की सेहत को लेकर चिंता बनी रहेगी। परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे छात्रों का मन इस सप्ताह पढ़ाई लिखाई से उचट सकता है। रिश्ते नाते की दृष्टि से यह सप्ताह संवेदनशील कहा जाएगा। ऐसे में किसी के साथ बात व्यवहार करते समय नम्रता से पेश आएं और विवाद से बचें। प्रेम संबंध में उतावलेपन से बनी बात भी बिगड़ सकती है। जी हां मित्रों, जो नौकरी कर रहे हैं उनको अभी वेतन वृद्धि अथवा पदोन्नति जैसी कोई शुभ सूचना सुनने को मिलेगी और परिवार के सदस्यों में चल रहा वाद विवाद भी समय के साथ समाप्त होगा और सभी एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहेंगे, जिसे देखकर प्रसन्नता होगी। एवं प्रेम के मामले में आपको थोड़ा सतर्क रहना होगा, क्योंकि आपका साथी किसी बात में आकर आपसे झगड़ा कर सकता है, तो विवादों की स्थिति को प्रेम जीवन में पनपने ही ना दें, क्योंकि मित्रों जरा सी भी ऊंच नीच पूरे रिश्ते को बिखेर देती है। आपको सलाह यही दी जाती है, प्रेम से आप अपना जीवन यापन कीजिए, एक दूसरे की भावनाओं को समझिए, एक दूसरे को वाणी पर थोड़ा कंट्रोल भी रखना चाहिए। और मित्रों, आपको ध्यान रखना है कि प्राणायाम करने से आपको मानसिक तौर पर हल्का महसूस होगा, तो अपने जीवन में आज ही से इस आदत को आप जरूर अपना लें। प्राणायाम करिए, इससे आपके मानसिक तनाव जो दूर होंगे, मन को सुकून मिलेगा, आप हल्का फुल्का और तरोताजा महसूस करेंगे। और मित्रों, आपके लिए भाग्य के दृष्टिकोण से समय उत्तम रहने वाला है। आप जिस भी कार्य को करेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी। आपको अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना होगा, क्योंकि उनको कुछ स्वास्थ्य से समस्या हो सकती है। और यदि आप अपने व्यवसाय में कुछ परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो वह भी आपके लिए लाभदायक रहने वाला है, क्योंकि मित्र विद्यार्थियों को अपने कमजोर विषयों पर पकड़ बनानी होगी, क्योंकि उनकी एकाग्रता में कमी हो सकती है। और जब एकाग्रता में कमी होगी तो उनका ध्यान पढ़ाई से हट सकता है, जिस वजह से वह पढ़ाई के साथ समझौता कर सकते हैं। तो मित्रों, पढ़ाई के प्रति बिल्कुल भी लापरवाही नहीं बरतें। आपको यही सलाह दी जाती है, आपके परिवार के वरिष्ठ सदस्य आपके किसी कार्य को करने में नाखुश रहेंगे। यदि आप हमें प्यार से समझाते हैं तो मान सकते हैं। साथ ही अपनी योग्यता और काम करने की ताकत पर भरोसा रखें और आपको परेशानियों का सॉल्यूशन मिलेगा।
रुका हुआ पैसा मिलने से आर्थिक स्थिति बेहतर हो जाएगी। मित्रों, जो कि रुके हुए पैसा प्राप्त करने का आपका काफी समय से जो मन बना हुआ था, वह मन अब पूरा होगा। साथ ही मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि निजी कामों में व्यवस्था के कारण संबंधों को नजरअंदाज न करें और गैर जरूरी यात्रा और खर्चे पर रोक लगाना बहुत ही ज्यादा जरूरी होगा। किसी नापसंद इंसान के घर आने से घर का वातावरण नकारात्मक हो सकता है, तो सकारात्मक बनाकर रखना आप भली भांति जानते हैं। वहीं निजी व्यवस्था के चलते कार्यस्थल पर आप समय नहीं दे पाएंगे और कर्मचारियों की गतिविधियों को बिल्कुल भी नजरअंदाज न करें और नौकरी पेशा लोगों को घर पर भी ऑफिस का काम करना पड़ सकता है। मित्रों, घर परिवार को प्राथमिकता देने से घर का वातावरण मधुर रहेगा और घर में कोई धार्मिक आयोजन भी हो सकता है जो घर में खुशहाली, सुख, शांति और समृद्धि लेकर आएगा। साथ ही अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए आपके द्वारा किए गए प्रयत्न सफल हो सकते हैं। फिर भी नकारात्मक विचार की वजह से जीवन में थोड़ी सी निराशा हो सकती है। लोगों की समस्याओं को सुलझाने के लिए अपने क्षमता के अनुसार प्रयत्न करें और किसी की पैसों से संबंधित मदद करते समय थोड़ा सा सतर्क रहें। मित्रों, इस समय में शुरुआत जो है वह थोड़ी कमजोर रहेगी, क्योंकि आपके अंदर थोड़ी सुस्ती रहेगी, जिसके कारण आप अपने कार्यों की ओर सक्रिय नहीं रहेंगी। लेकिन इन व्यापार की किसी डील के फाइनल होने के बाद आपके अंदर एक नई ऊर्जा का संचार होगा, जिसके कारण आप अपने कामों की ओर भी सक्रिय रहेंगे और जो लोग साझेदारी में किसी व्यवसाय को करते हैं तो उनको लाभ हो सकता है। मित्रों, लेकिन आप अपने जीवन साथी के लिए को उपहार लाने की योजना भी बना सकते हैं और आपको ध्यान रखना है कि आपको अपने भाई बहनों के साथ मिलकर संतान के विवाह में आ रही समस्या का समाधान खोजना होगा, नहीं तो बाद में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। इससे मेन ध्यान रखिएगा मित्रों कि अगर समय रहते आपने शुक्र की समस्या का समाधान खोज लिया तो यह आपके लिए ही बढ़िया रहेगा। साथ ही नौकरी कर रहे जातकों को अपने आसपास रह रहे ऐसे लोगों से सावधान रहना जो मोह के आगे तो आपकी तारीफ करते हैं लेकिन पीठ पीछे आपकी बुराई करते हैं, क्योंकि वह आपकी पीठ में छुरा घोंपने का काम करेंगे और वह आपकी अधिकारियों से आपकी चुगली भी लगा सकती हैं और आपका प्रमोशन भी रुकवा सकते हैं। तो ऐसे में मित्रों, आपको यही हिदायत दी जाती है कि आपको अपने चारों ओर अपने आसपास के लोगों पर पैनी नजर रखनी होगी और ऐसे लोगों से दूरी बनाकर भी रखना होगा और सामाजिक क्षेत्र में कार्यरत लोगों को किसी की भी बातों, कानों सुनी बातों पर भरोसा नहीं करना है।
विद्रोह जब तक आप किसी को देख ना लें, जी हां, ध्यान से सुनिएगा कि आपको किसी की विवादों पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करना है। यदि वह बातें आपके आंखों के सामने हो रही हो तो ठीक है, और आप विवाद हो सकता है जिनके कारण आप परेशान रहेंगे और आपका व्यवहार में भी कुछ बदला बदला लगेगा। वहीं मित्रों, ध्यान रखिएगा कि छोटे व्यापारियों को व्यापार में कुछ सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे और उनके कुछ शत्रु भी उनके मित्र बनते नजर आएंगे, जिसे देखकर उन्हें हैरानी होगी। लेकिन उन्हें उन पर भरोसा करने से पहले उन पर कड़ी नजर रखनी होगी, तो कहीं वह उनका भरोसा ना तोड़ दें। इससे मैं ध्यान रखिएगा मित्रों कि कुछ शत्रु जो है वह आपसे मिल जाएंगी, लेकिन आपको उनके पहचानने में गलती बिल्कुल नहीं करनी है। अपने कठिन विषयों को समझने में विद्यार्थियों को आसानी होगी, जिसके कारण शिक्षा में आ रही समस्याएं भी समाप्त होंगी और नवविवाहित जांच को कि जीवन में किसी नए मेहमान की दस्तक हो सकती है, जिसके कारण वह प्रसन्न रहेंगे और आप अपने व्यवसाय की कुछ योजनाओं को बनाने विधि समय व्यतीत करेंगी। वहीं मित्रों, ध्यान रखिएगा कि प्रेम जीवन जी रहे आपके लिए यह समय जो है प्रसन्नता दायक रहने वाला ही, क्योंकि वह अपने साथी के बारे में अपने परिवार के सदस्यों से बातचीत कर सकते हैं, जिसके कारण उनके विवाह की बात भी आगे बढ़ सकती है। और जो लोग लंबे समय से किसी वाहन की खरीदारी के लिए कोशिश कर रहे हैं लेकिन नहीं खरीद पा रहे थे, तो उनका वह सपना भी पूरा होने वाला है। अर्थात मित्रों, आप काफी लंबे समय से इसकी योजना भी बना रही थी और आपके मन में विचार भी आ रही थी, तो आपका सपना भी पूरा होगा और विद्यार्थियों को भी शिक्षा में मन मुताबिक परिणाम मिलने के कारण उनकी परीक्षा का एवं उनकी प्रसन्नता का ठिकाना नहीं रहेगा। मित्रों, आप अपनी संतान की समस्याओं को सुनने में कुछ समय व्यतीत करेंगे और उनका समाधान भी खोजने में सफल रहेंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि किसी से भी धन का लेन देन करने से पहले सावधानी बरतनी होगी, नहीं तो बाद में आपको केवल पछतावा ही मिलेगा और पछताना पड़ता आ जाए। और ध्यान रखिएगा कि आपके साहस और पराक्रम में वृद्धि का समय रहेगा, जिसके धर्म आप किसी से भी नहीं डालेंगे और सभी से बातें शेयर करेंगे और अपनी बात सभी के सामने रखेंगे। व्यापार कर रहे लोगों को भी मन मुताबिक लाभ मिलेगा, जिसके कारण वह प्रसन्न रहेंगे। लेकिन उन्हें अपने किसी मित्र के स्वास्थ्य में गिरावट के कारण थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, तो ऐसे भी विद्रोह ध्यान रखिए। जा कितने मित्र की सहायता करते समय आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि मित्र का रिश्ता बहुत बड़ा होता है। आप छोटी दूर की यात्रा पर जा सकते हैं, जो आपके लिए लाभदायक रहेगी, और आपका अपने माता दी से यह कोई वाद विवाद उत्पन्न पर तो आपको सिंपली वाणी की मधुरता को बनाए रखना होगा, नहीं तो बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बाबा महाकाल के चरणों में नमन करने के लिए जय श्री महाकाल अवश्य ही लिखें। परिवार में चल रही कोई समस्या का भी निवारण आपके सामने होगा।
मित्रों, जब आप बैठकर बातचीत करेंगे और व्यवस्था के बावजूद कुछ समय अपने रुचिपूर्ण कार्यों के लिए भी निकालें तो इससे आपके जीवन में आपको सुकून मिलेगा। किसी नजदीकी मित्र अथवा संबंधित के साथ चल रहे मनमुटाव की स्थिति बन सकती है। मित्रों, बातचीत करते समय अभद्र भाषा का प्रयोग न करें। एकदम मीठे बोल बोलें और बोलते टाइम अपने जुबान को थोड़ा कंट्रोल रखें और स्वयं पर भरोसा रखें। मित्रों, किसी की गलत सलाह आपके लिए नुकसानदायक रह सकती है, अर्थात आप सलाह लें, आप सबकी सुनें, लेकिन करें मन की। व्यवसाय स्थल पर कार्य प्रणाली और कर्मचारियों के साथ उचित तालमेल बनाकर रखना बहुत जरूरी है। वर्तमान परिस्थितियों की वजह से धैर्य और संयम से काम लेना होगा। मित्रों, नौकरी पेशा लोग अपने काम करने के तरीके में बदलाव लाने की कोशिश न करें और पति पत्नी के बीच संबंध अच्छा रहेगा। पुराने दोस्त के मिलने से यादें ताजा होगी और मौसम का प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर भी पड़ सकता है। इस समय सुरक्षा संबंधित नियमों का पालन गंभीरता से करना बहुत जरूरी है। साथ ही मित्रों, किसी मुश्किल काम को आप मेहनत से पूरा करने की कोशिश करेंगे और रुका हुआ पैसा भी आपको मिल सकता है। व्यस्तता के बावजूद आप घर पर अपना भरपूर सहयोग देंगे और बुरी खबर मिलने से मन दुखी रहेगा। लेकिन मित्रों, यह जो खबर आपको मिलेगी यह इतनी भी बुरी खबर नहीं है जितना आप सोच रहे हैं और इसे सोच सोचकर बड़ा बना रहे हैं। गैर जरूरी खर्चे परेशान कर सकते हैं, तो ऐसे में आपको खर्चों पर नियंत्रण रखने की कला को सीखना होगा और पड़ोसियों के साथ किसी बात को लेकर वाद विवाद में ना पड़े। मित्रों, क्योंकि हमारा पड़ोसी ही हमारा पहला सगा होता है, तो इसलिए ध्यान रखिएगा कि पड़ोसियों के साथ बिल्कुल भी मनमुटाव ना आए और कार्य क्षेत्र में व्यवस्था बनी रहेगी। रणनीति बनाकर काम करने की जरूरत है, क्योंकि मित्र, जब तक आप रणनीति नहीं बनाएंगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि किस विषय पर काम करना है और क्या काम करना है। अनुभवी व्यक्ति का उचित मार्गदर्शन आपके जीवन में बहुत महत्वपूर्ण रहेगा और नौकरी में मनचाहे काम की जिम्मेदारी मिलने से सुकून और शांति महसूस करेंगे। पति पत्नी जो एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करे, विवाहेतर संबंधों का नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन और पारिवारिक जीवन पर भी पड़ सकता है। तनाव और थकान का असर आपके स्वास्थ्य पर भी पड़ेगा। तो मित्रों, ऐसे में योगा और मेडिटेशन इसका सबसे बेस्ट, सबसे बढ़िया और सबसे उचित इलाज है। और मित्रों, परिवार के साथ मौज मस्ती भरी क्रियाकलापों में बेहतरीन समय व्यतीत होगा। तो इस वजह से आपके ऊपर जो भी तनाव और चिंताएं थीं वह धीरे धीरे मिटने लगेगी और भविष्य संबंधित योजनाओं में निवेश करने के लिए यह समय अनुकूल है।
घर की जरूरत संबंधित वस्तुओं की ऑनलाइन खरीदारी करने से खुशी महसूस करेंगे और इस वजह से परिवार का वातावरण भी आप एक सकारात्मक बनाकर रखेंगे। अपनी ऊर्जा और चुस्ती इन दोनों को बनाए रखें। मित्रों, मौसम की वजह से आलस को अपने ऊपर हावी ना होने दें, क्योंकि आलसी स्वभाव जो है इसमें आपको कमी लाना है। मित्रों, क्योंकि कभी-कभी आपका आलसी स्वभाव ही आपकी नकारात्मकता का सबसे बड़ा कारण होता है, तो बेवजह आलस को अपने ऊपर हावी ना होने दें, वरना कुछ काम अधूरे रह सकते हैं। और बच्चों की गतिविधियों तथा संगति पर कड़ी नजर रखें, अर्थात उन पर पैनी नजर बनाए रखें कि इस वक्त वह कहां आ रहे हैं और कहां जा रहे हैं। वरना मित्रों, अगर आपने इस समय बच्चों की गतिविधियों को नजरअंदाज किया तो आगे चलकर यह बड़ा हंगामा खड़ा कर सकते हैं। मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि जीवन में बहुत सी मुश्किल आएगी, मगर कभी शिकायत मत करना, क्योंकि भगवान ऐसा डायरेक्टर है जो सबसे कठिन रोल बेस्ट एक्टर को ही देते हैं। अर्थात मित्रों, जब भगवान आपको परेशानियां या मुश्किलें देंगे तो आप कोई साधारण इंसान नहीं हैं, बल्कि आप इन परेशानियों और मुश्किलों से लड़ कर अधिक उभरेंगे, और यही भगवान भी आपसे कहना चाहते हैं। तो इसलिए मित्रों, जीवन में चाहे कितने भी मुश्किलें और परेशानियां क्यों ना आए, उनका डटकर सामना करें। तो मित्रों, गुरु जी का ये ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखेगा। तो चलिए मित्रों, अब बात करते हैं अगले 24 घंटे यानी कि 29 जनवरी के महत्वपूर्ण राशिफल की। तो मित्रों, अंत तक बड़े काम को पूरा करने के लिए अतिरिक्त कोशिश करनी होगी, अर्थात कोई ऐसा कार्य है जो आप पूरा करना चाहते हैं तो कोशिश भी पूरी ही करें और सफलता भी आपको प्राप्त होने के पूरे योग बन रहे हैं। मित्रों, जितना अधिक ध्यान आप अपने व्यक्तिगत विकास पर लगाएंगे, उतनी आसानी से आपको अवसर प्राप्त हो सकते हैं और अपने अनुभवों से लोगों का मार्गदर्शन करना आपसे संभव होगा, क्योंकि मित्रों, आप एक अच्छे अनुभवी इंसान हैं और यदि आपके सानिध्य में जो भी व्यक्ति आपकी सहायता मांगने आएगा, आप उसके लिए अच्छे और कारगर साबित होंगे। मित्रों, काम से संबंधित नए आइडिया पर काम करने के लिए एकांत में बैठकर आपको निर्णय लेना अत्यंत जरूरी होगा और पार्टनर द्वारा बोली गई बातों पर विचार जरूर करें। आपकी अपनी गलती का एहसास आपको होगा तो वहीं मित्रों ध्यान रखिएगा कि बढ़े काम को लेकर, जी हां, बढ़े काम को कर पाना मुश्किल लग सकता है शुरुआत में, लेकिन आप अपनी क्षमता के अनुसार काम करते रहेंगे, क्योंकि काम से आपको अपना जी नहीं मौत धरना है और खुद को प्रेरित रखें। अर्थात आप अपने मन में थोड़ी सी भी नकारात्मकता की भावना पैदा ना होने दे कि यह काम मुझसे नहीं होगा। आप करेंगे तो जरूर आपको सफलता मिलेगी और पैसों से संबंधित तकलीफें कम होगी। फिर भी पूरी तरह से सुलझाने के लिए आपको नया उपाय अपनाने पड़ सकते हैं, क्योंकि मित्रों, पैसों की तकलीफें आपके जीवन में हर वक्त आती ही रहती है। तो आपको ऐसे में ध्यान रखना है कि किस तरह से ऐसे उपाय नए ढूंढने हैं।
सुलझाने के लिए युवाओं को अपने करियर में प्रगति मिल सकती है, तो अपेक्षा के अनुसार आर्थिक लाभ भी आपको मिलेगा, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति भी पहले की तरह मजबूत हो जाएगी। तो वहीं मित्रों, आर्थिक स्थिति बढ़ने लगे तो आपके खर्चे भी बढ़ने लगेंगे, लेकिन आपको खर्चों पर नियंत्रण रखना होगा और पार्टनर की वजह से आप अपने जीवन में कई परिवर्तन, कई बदलाव देख पाएंगे और अपेक्षा के अनुसार पैसा आसानी से प्राप्त होता रहेगा। द्रव्य वृद्धि मात्रा में निवेश कर पाना आपके लिए संभव हो सकता है, लेकिन निवेश करने से पहले आपको अच्छी तरह से जांच पड़ताल कर लेनी है। आपके मार्गदर्शन की वजह से किसी व्यक्ति के जीवन को नई दिशा मिल सकती है, सुख में बढ़ोतरी हो सकती है और दुख में कटौती होगी। साथ ही मित्रों, व्यापार से जुड़े हुए लोगों को बढ़ती मात्रा में काम और पेमेंट की प्राप्ति होगी, तो पार्टनर की तरफ आपको ध्यान रखना है मित्रों, क्योंकि पार्टनर की सेहत का ध्यान रखना आपके लिए बहुत आवश्यक होगा। मित्रों, छोटी सी भी हलचल देखे तो तुरंत किसी अच्छे चिकित्सक से सलाह लें और चंचलता के कारण काम में मन लग पाना मुश्किल लगेगा। डिसिप्लिन बनाए रखने की कोशिश करें मित्रों, क्योंकि जीवन में अगर आप डिसिप्लिन अपनाएंगे तभी आगे बढ़ पाएंगे। और ध्यान रखिएगा कि लक्ष्य को पाना आपके लिए मुश्किल लग रहा है, तो प्रयासों में सतर्कता बनाए रखें। मित्र, निर्णय स्पष्ट रूप से काम से जुड़े लोगों को बताना जरूरी है, अर्थात क्या निर्णय आप लेना चाहते हैं, इन निर्णयों की पहले आपको अच्छे से जांच कर लेनी है। अपने मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाने की कोशिश करें। मित्रों, काम की गति धीमी होने से थोड़ी चिंता महसूस हो सकती है, लेकिन इस तनाव को खुद पर हावी न होने दें। अपनी क्षमता के अनुसार काम को आगे बढ़ाने की कोशिश करें तो परिवार से संबंधित बड़ा निर्णय आपके द्वारा लिया जा सकता है। इस कारण मानसिक तकलीफ का भी सामना हो सकता है। लेकिन मित्रों, इस निर्णय को अपने ऊपर ज्यादा हावी न होने दे, क्योंकि इस वजह से आपकी चिंताएं बढ़ेगी और चिंताएं जो होती हैं वह चिंता समान होती है। तो टारगेट संबंधित कामों को जानने की कोशिश करें, तभी टारगेट को पाना आपके लिए आसान होगा। अर्थात मित्रों, आप काम कर रहे हैं, लेकिन आपको यह नहीं पता है कि किस टारगेट के लिए आप काम कर रहे हैं, अर्थात आपका लक्ष्य क्या है, आप क्या पाना चाहते हैं। प्रपोजल के बारे में पूरी तरह से सोच विचार करना होगा, भावनाओं में बहकर कोई निर्णय न लें। साथ ही मित्रों, समय के अनुसार अपने व्यवहार में भी परिवर्तन लाना जरूरी है, क्योंकि मित्र जो व्यक्ति समय के साथ अपने आप को बदल लेता है वह व्यक्ति जीवन में कभी भी पीछे नहीं रहता है।
किसी भी नए काम को शुरू करने के लिए समय अनुकूल नहीं है, तो कई व्यावसायिक मामलों में कोई निर्णय लेते समय बहुत दिक्कत आएगी, लेकिन यह दिक्कत समय के साथ साथ समाप्त भी हो जाएगी और कमीशन संबंधित कार्यों में सफलता मिल सकती है। नौकरी में ऑफिशियल यात्रा संबंधित ऑर्डर भी मिल सकते हैं। एवं मित्रों, पति पत्नी के संबंध सुखद और सौहार्दपूर्ण रहेंगे। प्रेम प्रसंगों में भावनात्मक नजदीकियां बढ़ेगी। गैस और कब्ज से संबंधित समस्या से राहत पाने के लिए उचित इलाज लें, क्योंकि इसकी वजह से और भी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। एवं अपनी किसी विशेष प्रतिभा को निखारे मित्र, इससे मनोबल बढ़ेगा। सामाजिक व धार्मिक क्रियाकलापों में समय व्यतीत करने से आपको मानसिक सुकून और शांति मिलेगी और प्रॉपर्टी के लेन देन संबंधित जो भी कार्य हैं वह सफल रहेंगे एवं पूरी तरह से आप ही के पक्ष में रहेंगे।